दुनिया मांगी अपनी मुरावी में तो मांगू सर्ड जो अपनी अमेजिंग परसनलिटी और कमाल की एक्टिंग से लोगों का दिल जीत लेती हैं जिनकी सूशल मेडिया पर मिलियंस में फैंस हैं इनकी वीडियो सबसे यूनिक और अलग होती हैं तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रिया तिवारी के बारे में प्रिया और सचिन के रिस्ते को लेकर हर कोई कन्फ्यूज है और जानना चाता है आखिर इन दोनों का अपस में रिस्ता क्या है वही कुछ यूजर्स का कहना यही है कि ये दोनों भाई बहन हैं और वो उनके घर के पास रहते हैं आखिर इनकी असली सच्चाई क्या है और साथ ही आपको बताएंगे प्रिया की लाइफ की कुछ ऐसे सिग्रेश जिने सुनकर आप हैरान रह जाएंगे और आखिर क्यों कर ली प्रिया और सचिन ने सादी तो वीडियो बहुती ज़्यादा इंट्रस्टिंग होने वाला है एंट तक जरूर देखना और अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें हेलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग तो आएए वीडियो को करते हैं स्टार्ट हर कोई मेरा दोस्त नहीं लेकिन जो मेरा दोस्त है उसके जैसा कोई दोस्त नहीं दिल तेरे दुम धड़के ना और ये अपने ग्रेजुएशन फैसन टेकनोलोजी से कम्प्रीट कर रही है प्रिया को बच्पन से ही एक्टिंग करना और सजना सवरना बहुत ज़्यादा पसंद था और ये छोटे से ही एक्टिंग किया करती थी ये अपने स्कूल में भी हमेशा पार्टिसिपेट करती थी और इनकी फैमली भी इने बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी अगर प्रिया की फैमली की बात करें तो इनकी फैमली में इनकी मम्मी पापा के लावा एक भाई और एक बहन है प्रिया थिवारी एक मिडल क्लास फैमली से ब्लॉंग करती थी इनके पापा का नाम संजय थिवारी जो की एक किसान है और इनकी मा दीपती थिवारी जो की एक हाउस बाइफ है तो अब बात कर लेते हैं प्रिया थिवारी के स्टार्टिंग से करीर के बारे में इन्होंने अपने करीर की सुरुआ टिक टॉक से की थी और ये टिक टॉक पर लिफ सिंग वीडियो और डांस वीडियो बनाती थी पर इनकी वीडियोस पर बिलकुल वी वीउस नहीं आते थे और इने टिक टॉक से कोई भी फेम हासिल नहीं हुआ जब तक इंडिया से टिक टॉक फैन हो गया और इसके बाद प्रिया तिवारी ने इस्टाग्राम और यूट्यूब जोइन कर लिया और इस पर वीडियोस बनाने लगी इस पर प्रिया तिवारी सचिन तिवारी के साथ वीडियोस बनाती थी और इनकी कपल्स वीडियो को स्टार्टिंग से ही लोगों ने बहुत ज़दा पसंद किया और इनकी पहले ही वीडियो काफी तेजी से वारल हुई और लोगों ने इनकी कपल्स वीडियो इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया और इनके फैन फॉल्लविएंग की संख्यातेजी से वर्ने लगी तो अब बात कर लेते हैं प्रिया तिवारी और सचिन तिवारी का आपस में रिस्ता क्या है बहुत सारे यूजर्स ऐसे हैं जिनका कहना है कि वो प्रिया और सचिन के घर के पास ही रहते हैं और वो जानते हैं कि ये दोनों सच में भाई भेन है प्रिया तिवारी और सचिन तिवारी दोनों ही सूरत से ब्लॉंग करते हैं और दोनों का घर पासी पास है दोनों ने ही एकी स्कूल से अपनी स्टडी कम्टीट की है प्रिया और सचिन दोनों ही एक अच्छे दोस्त थे और इनकी दोस्ती बहुत ज़दा गहरी थी इसके बाद इन्होंने डिसाइट किया कि ये दोनों साथ में कपल्स वीडियोज बनाएंगे इन्हें कपल्स वीडियोज बनाते बनाते एक दूसे से प्यार हो गया और जब सचिन ने प्रिया को प्रोपोस किया तो प्रिया ने असेप्ट कर लिया क्योंकि प्रिया भी सचिन से प्यार करने लगी थी और इसके बाद ये दोनों रिलेशनशिप में आ गए प्रिया ने अपने इंटर्व्यू में बताया था कि उनके भाई का नाम भी सचिन है और उनकी कास्ट भी सेम है इसलिए लोग सचिन और प्रिया को भाई भेन समझते हैं प्रिया और सचिन दोनों जल्दी शादी करने वाले हैं वहीं कुछ यूजर्स का कहना ये है कि वो प्रिया और सचिन के घर के पास ही रहते हैं और वो सच में दोनों भाई भेन हैं दोस्तों आपको क्या लगता है? प्रिया और सचन दोनों सच में भाई भेन है या गल्फेंड वर्फेंड और आपको इनकी जोड़ी कैसी लगती है? कमेंड वोक्स में जरूर बताना तो अब बात कर लेते हैं प्रिया थिवारी की सोशल मेडिया पर फेम के बारे में इनके Instagram पर 4.3 मिलियन और YouTube पर 13.6 लाग के subscribers कम्रीट हो चुकी है तो अब बात कर लेते हैं प्रिया तिवारी की फेवरेट तिंक्स और होबी इसके बादे में इनके फेवरेट एक्टरस सल्मान खान और फेवरेट एक्टरस कैटीना कैफ है इनका फेवरेट कलर वाइट और रेड है इनने ट्रेवलिंग करना वीडियोस बनाना बहुत पसंद है प्रिया तिवारी को सचिन के साथ टाइम स्पैन करना अच्छा लगता है प्रिया की फिसिकल मेजरमेंट की बात करें तो इनकी हाइट 5 फीट 4 इंच है बोड़ी वेट 55 एप्रोक्स है आई और हेर कलर डाग ब्राउन है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई हो प्रिया तिवारी और सचिन तिवारी आपको कितने पसंद है आई वीडियो को लाइक, सस्क्राइब, शियर और कमेंट करके जरूर बताना और ऐसी ही इंटरस्टिंग और नई नई स्टोरीज चानने के लिए मेरे चनल को सस्क्राइब करना बिलकुल न भूलें अपने सजेस्चन जरूर देना मैं सब के कमेंट्स को रीट करती हूँ थैंक्यू गाइज अब मैं जो भी हूँ, जैसी भी हूँ आपको आपकी पुरी जिंदरी पगली के साथ बताने है